हेलो दोस्तों स्वागते आपका मेरे यूटूब चैनल पर ध्यान रखने योगे बाते एक बार अपना कीमती समय निकाल कर जरूर पड़े नमबर एक अपने आपको तनाव से दूर रखे और खुश रहने की कोशिश करे नमबर दो अगर दिल की धड़कन अचानक तेज हो जाती हो तो शहद और प्याज को मिक्स करकर खा लिया करे नमबर तीन यदि नीद ना आने के कारण आप परेशान है तो भीगी हुए अक्रोट का सेवन करे इससे नीद अच्छी आएगी नमबर चार रोजाना भीगी हुई किसमिस खाने से रोप परती रोधक्षमता मजबूत होती है जिससे हम बिमारे से बचे रहते हैं साथ ही दिल से जुड़ी समश्य भी नहीं होने देती नमबर पांच अगर आपके पैरों में दर्द रहता है तो सरसो के हलके गरम तेल से पैरों में मालिश करे इससे दर्द में राहत मिलेगी नमबर च्छे अगर सर में दर्द हो तो अपने माथे पर निम्बू मसले इससे सर दर्द दूर हो जाएगा नमबर साथ अगर मच्चर काट ले तो उस पर साबुन मसले अराम आएगा नमबर आठ अगर कोक्रोज और चीटियों से प्रेशान है तो अपने फर्ष पर चाक से लकीर कीच दे कीडे नहीं आएंगे नमबर नो रात को जादा देर तक जागने से इनसान का दिमाग कमजोर होता है नमबर दस खामोश रहने से दिमाग ताकतवर बनता है नमबर ग्यारा चहरे पर जूरिया जादा मीटा खाने की वज़ा से पड़ती है 12. खीरा जादा खाने से बुड़ापा जल्दी नहीं आता 13. सादा दाल रोटी खाने से इंसान जल्दी बिमार नहीं पड़ता है 14. सफेद प्याज का रस निकाल कर बालों में लगाने से बाल गिरना बंद हो जाएंगे 15. अमरूद खाकर कभी भी दूद नहीं पीना चाहिए इससे नुकसान हो सकता है 16. रोजाना एक फल खाया करे इससे कभी भी शरीर में कमजोरी नहीं आएगी 17. करेले का पानी पीने से चैरे के दाग दपे मिटने लगते है 18. संत्रे खाने से चैरे का रंग साफ होता है और पेट को ठंड़क मिलती है 19. दातों पर नीम की दातुन रगणने से दातों का कीड़ा खतम हो जाएगा 20. जिन लोगों की सांस फूलती हो वो अंजीर खाया करे इससे बहुत आराम मिलेगा 21. बादाम और अंजीर का मिलक शेक पीने से ताकत मिलती है 22. खाना खाने के तुरंत बाद सोना नहीं चाहिए इससे बदहजमे की दिक्कत हो सकती है 23. मसूडों में दर्द हो या सूजन हो तो पांच किराम फिटकरी को एक गिलास पानी में गरम कर ले और जब फिटकरी पिंगल जाए तो इसे दातों और मसूडों पर साफ कर ले इससे आराम आ जाएगा 24. बीन्स को हाई फाइबर डाइट माना जाता है जो केलास्ट्रोल को कम करता है 25. मेटी चीजे सेहत के लिए नुकसान गायक होती है 26. हल्दी के इस्तमाल से चेहरे पर चमकाती है 27. खरबुजे के बीज चबाने से यादास्त कमजोर नहीं होती है 28. दकनी मिर्च का सेवन करने से आको की रोशनी तीज होती है 29. अच्ची नीन के लिए आप अपने बैडरूम में लेवेंडर का पोधा भी रख सकते हैं इससे तनाव कम होता है 30. अगर आपका भी पी हाई रहता है तो आप अपने घर में स्पाइडर प्लांट लगा सकते हैं इससे आपके आसपास की हवावी साफ होगी 31. मुहासों की समश्य को दूर करने और रोमचिद्रों का आकार कम करने के लिए फिटकरी के पाने से नहाले इससे आपकी तवचा में कसावाता है 32. दूद पीकर खजूर खा लेने से दिमाग तेज होता है 33. पालक खा कर तुरंट सो जाने से नीद ठीक तरीके से नहीं आती 34. अंगूर खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए ये शरीर के लिए नुकसान दायक होता है 35. खाना खाते समय जादा पानी पीने से नकुन कमजोर हो जाते हैं और पेट में बधजमी की दिक्कत हो जाती है 36. अगर आप चूहों से तंगा गए हैं तो चूहों के बिल के पास खाली अंडे का खोल रख दे इससे चूहें भाग जाएंगे 37. खाने पीने की चीजों को खड़े हो कर ना खाए इससे शरीर में कई बिमारिया पैदा होती है 38. सफर पर जाने से पहले पुदीने का सेवन करे इससे रास्ते में आपका हाजमा ठीक रहेगा 49. अगर सांस लेते समय दर्थ मैसूस हो तो ये पित में पत्री की निशानी है 40. मूली के पत्तों का रस निकाल कर पीने से पीलिये की दिक्कत दूर होती है 41. नास्ते में ज़्यादा मीठे का सेवन करने से दाथ चल्दी कराव हो जाते है 42. जादा पालक खाने से बलड प्रेशर की दिक्कत हो सकती है 43. कच्ची गोबी खाने से आखों की रोशनी तेज होती है वो रोजाना कच्चा सलाथ बहुत ही फाइदेमंद होता है 44. जो लोग गुस्सा जादा करते हैं उनका जिगर कमजोर हो जाता है 45. जिल लोगों के गुर्दे कमजोर होते हैं उन्हें अधेरे में डर लगता है 46. जो लोग खाने के लिए मिट्टी के बरतन का इस्तमाल करते हैं उन्हें कोई बिमारी नहीं आती 47. अंडे को उबालते समय उसमें थोड़ा सा नमक डाल दे इससे अंडे फटेंगे नहीं 48. बालों के लंबाई जल्दी बढ़ाने के लिए चावलों के पानी का इस्तमाल करें इससे आपके बाल नरम और मुलायम भी हो जाएंगे 49. रोजा न थोड़े से सोफ चबाए इससे नजर तेज होगी और हाजमा भी ठीक रहता है 50. उची एडी के या तंग पंजो के जूते स्वस्त के लिए आनी पोचाते है 51. दही की तासीर ठंडी होती है इसलिए इसे किसी भी गरम चीज के साथ ना खाएं 52. मचली की तासीर काफी गरम होती है इसलिए इसे दही के साथ नहीं खाना चाहिए इससे अलरजी और स्किन की बिमारी हो सकती है 53. तरबूज को अकेले और खाली पेट खाना ही बैतर होता है इसमें पानी काफी ज़्यादा होता है यह वजन घटाने की अलावा दिल के मरीज्यों के लिए भी अच्छा होता है 54. मीटे फल और खटे फल एक साथ ना खाए इससे पाचन में दिक्कत हो सकती है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर ले वीडियो को देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया लाइक, कमेंट, शेयर और सस्क्राइब माई चैनल